Hello everyone, welcome to Babu Silai centre. आज की वीडियो में हम कुर्ती का ये Placket neck बनाना सीखेंगे। तो देखिए मैंने कपड़े को किस तरीके से बिछाया है। ये देखिए, एक पीस ये है जिसे मैंने दो तह किया है और एक पीस ये। तो ये टोटल हमारे पास चार तह में आ गया कपड़ा। और ये देखिए मैंने ऊपर वाले जो दो लेयर्स है इसे आधा इंच नीचे ही रखा है। ये हमारा ऊपर का साइड मतलब आगे का साइड होगा। तो देखिए सबसे पहले हम अपनी कुर्ती का तीरा लेंगे, क्योंकि Placket neck है और पीछे हम गला इसका नहीं बना रहे, सिर्फ एक इंच का गला हम काटेंगे। तो इसीलिए देखिए तीरा सात इंच पे निशान लगाया मैंने। और मुड्डा हम लेंगे, तो देखिए मुड्डा यहाँ से हम लेंगे। ये आपने आप एक बार फिर से ध्यान दीजिए कि ये जो मुड्डा है हमें ये ऊपर से नहीं लेना है, ये देखिए यहाँ से नीचे से ही हमें मुड्डे को लेना है। और ये देखिए साढ़े छः पे मुड्डा आ जाएगा। और इसी वक्त हम अपनी कमर की जो नीचाई है वहाँ का और जो हिप नीचाई है वहाँ का निशान लगा लेंगे। तो आपने देखा मैंने ये साढ़े छः, ये चौदह और इक्कीस पे निशान लगा लिया। अब इन निशानों से होते हुए हम सीधी लाइन खींच लेंगे। अब देखिए ये जो हमने सात इंच लिया था तीरा, उतना ही सात इंच यहाँ पे निशान लगाएंगे और इसे ऊपर से मिला देंगे। अब यहाँ हम छाती का निशान लगाएंगे, तो आपकी छाती जितनी भी है उसका चौथा हिस्सा करके आप निशान लगा लीजिएगा। कमर का भी चौथा हिस्सा करके और हिप का भी चौथा हिस्सा करके हम निशान लगा लेंगे और इन निशानों को इस तरीके से मिला देंगे। तो ये हमारी फिटिंग का निशान है। अब हम अपना मार्जिन लेंगे, तो मैं यहाँ डेढ़ इंच ले रही हूँ, आप चाहे तो दो इंच तक ले सकते हैं। और हिप पे हिप पे आप सवा एक या डेढ़ इंच ही रखिए और इसे इस तरीके से मिला देंगे। और यहाँ पे हम अपने सूट की cutting करेंगे। अब देखिए ये टोटल जितना भी आएगा उतना ही जितने भी आपकी सूट की लंबाई है वहाँ पे लेके और फिर इस तरीके से सीधा नीचे तक मिला देंगे। अब हम अपने आगे के गले का निशान लगाएंगे। तो देखिए चौड़ाई लेंगे हम ढाई इंच यहाँ से, और लंबाई लेते वक्त देखिए हम ध्यान रखेंगे कि ये नीचे से जहाँ से हमने आगे का पीस बिछाया है वहीं से लंबाई को लें।
मैं यहाँ साढ़े तीन इंच लंबाई ले रही हूँ और साढ़े तीन बाय ढाई इंच का मैं एक बॉक्स बना लूँगी, यानी कि two point five by three point five inch का। और देखिए यहाँ से इस तरीके से गोलाई दे दूँगी।
अब देखिए यहाँ से हम टू पॉइंट का निशान लगाएंगे, दो सूत का निशान लगाना है हमें बस। ये देखिए इतना, ये हमारा दो सूत है। ये देखिए यहाँ पे हम दो दो सूत का निशान लगा लेंगे नीचे तक।
ये डिपेंड करता है हमारी प्लेकेट्स पे, जितना हम अपनी प्लेकेट बनाना चाहते हैं। जैसे कमर तक अगर बनाना चाहते हैं तो कमर तक निशान लगाएंगे और इससे थोड़ा ऊपर रखना चाहते हैं तो ऊपर तक। अब जैसे मैं यहाँ नौ इंच पे निशान लगा रही हूँ, मैं यहाँ तक अपनी प्लेकेट बनाऊँगी। तो ये हमारे गले का निशान हो गया। अब हमने मोढे की गोलाई नहीं दी थी, तो चलिए मोढे की गोलाई दे लेते हैं पहले। ये देखिए आपका जितना भी आएगा उसका हाफ करके ये देखिए, और फिर उसका यहाँ पे यहाँ पे हम निशान लगाएंगे और इस, इस निशान से होते हुए हम गोलाई दे देंगे इस तरीके से। तो ये तो हो गई पीछे की गोलाई। अब हम आगे की गोलाई देंगे। तो देखिए उसके लिए यहाँ से इंच टेप को मैंने रखा है। अब जैसे ये साढ़े छः इंच है तो इसका हम आधा करेंगे
और यहाँ पे निशान लगा लेंगे। अब इस निशान से अंदर की तरफ हम आधा इंच पे एक और निशान लगाएंगे और इसी निशान से होते हुए हम अपनी आगे की गोलाई देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम आगे की गोलाई दे देंगे। अब इसे हम काटेंगे। तो देखिए पहले हम गला काटेंगे इसका। आप आप ध्यान दीजिएगा ये जो ऊपर की दो लेयर है मैं उसे ही कट कर रही हूँ, हमें चारों लेयर नहीं काटनी है। अब इस गोलाई को भी हम काट लेंगे। तो देखिए ये तो हो गया हमारा आगे का गला और पीछे का जो गला है उसकी चौड़ाई तो वही रहेगी और जो नीचे की तरफ गहराई है वो हम एक इंच की ही रखेंगे और एक इंच पे इस तरीके से गोलाई दे के हम इसे भी काट लेंगे। अब हम बाकी के सूट की भी cutting कर लेंगे और ध्यान रखेंगे कि पहले ये जो बाहर की गोलाई है इसी को काटें। ये देखिए मोढे के बाहर की गोलाई हमें पहले काटनी है और इस तरीके से नीचे तक हम अपना सूट काट लेंगे जहाँ तक हमारी लंबाई है। अब इसकी आगे की गोलाई को भी हम छांट लेंगे। देखिए नीचे की दो लेयर छोड़ के जो ऊपर की दो लेयर है उसे ही हम काट रहे हैं और यहाँ पे इस तरीके से ऐसे कट लगा देंगे। इससे हमें सिलते वक्त आसानी रहेगी ताकि कट से, जिससे कि हम कट से कट मिला के सिल लेंगे। और इसी वक्त हम यहाँ पे फिटिंग का निशान भी दे देंगे। और इसके बाद अपनी कुर्ती को पूरा नीचे तक हम काट लेंगे। तो ये देखिए हमारी कुर्ती कट चुकी है। अब हम इसे प्लेकेट लगाना सीखेंगे। तो ये देखिए प्लेकेट लगाने के लिए पहले तो हमें पट्टी काटनी पड़ेगी। तो ये देखिए मैंने ये पट्टियाँ काटी हैं जिनकी चौड़ाई तीन तीन इंच है। दोनों पट्टियों की जो चौड़ाई है मैंने इक्वली ली है तीन इंच। और जो इसकी लंबाई है वो कट पे डिपेंड करती है कि कितना लंबा आपका कट है। जितना भी लंबा आपका कट है आप उससे नापते हुए लेंगे और उससे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हमें इस पट्टी को रखना है।
ये देखिए डेढ़ इंच।
देखिए नॉर्मली क्या होता है कि इस तरह की कोई भी प्लेकेट जब हम बनाते हैं तो वो उन पट्टियों को हम उल्टी तरफ लगाते हैं और सीधी तरफ पलट देते हैं, लेकिन यहाँ मैं सीधी तरफ अपनी पट्टियों को लगाऊंगी और उल्टी तरफ पलटूंगी। इस तरीके से करने पे जो फिनिशिंग है, अगर आप बिगनर्स भी हैं तो भी आप फिनिशिंग बहुत अच्छी ला पाएंगे। इस तरफ हम कांच पट्टी को लगाएंगे जो ऊपर की तरफ रहेगी और ये वाली पट्टी हम नीचे की तरफ दबाएंगे। तो देखिए ये जो है ये सीधी साइड है और ये जो ऊपर की तरफ है ये पट्टी की उल्टी साइड है और इसी तरीके से रखते हुए हम इसे सिलेंगे। और इसे पक्का करके यहाँ से निकाल लेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमें एक छोटा सा कट देना है, ये कॉर्नर पे हम इस तरीके से तिरछा कट दे देंगे छोटा सा। अब इसे मैं नेल्स की हेल्प से प्रेस कर रही हूँ, आप चाहे तो आयरन भी कर सकते हैं। अब हम इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। देखिए कैसे, ये देखिए इस तरीके से लेते हुए यहाँ पे हम अपनी पट्टी को रख के सिलेंगे। ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए। और अब अभी हम क्या कर रहे हैं, अभी हमने पट्टी को सीधी तरफ से लगाया है, इसलिए देखिए मैं इस तरीके से इसे रखूँगी। तो पहले तो मैं इसे यहाँ से बराबर लूँगी, यहाँ पे देखिए थोड़ी दूर सिल लूँगी जिससे कि कपड़ा एक तरफ से दब जाए। अब देखिए दूसरे तरफ से, दूसरे छोर से मैं कपड़े को अच्छे से सेट करूँगी, ये देखिए इस तरीके से, और फिर इसे सिलूँगी। ये सिलाई लगाते वक्त हम ध्यान रखेंगे कि जो नीचे है वो बराबर पट्टी पे सिलाई लगे। ये देखिए, अब देखिए इस तरीके से ये हमारी सिलाई आ जाएगी। तो देखिए इस तरीके से करने पे जो हमारी सीधी साइड है वो फिनिशिंग अच्छी आती है। उल्टी साइड अगर एक तो पल के लिए थोड़ा बहुत इधर उधर हो भी जाए तो सामने की फिनिशिंग अच्छी आएगी। अब देखिए कांच पट्टी को भी हम सीधी तरफ से ही लगाएंगे और अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। और देखिए ये हमारी सीधी साइड है और ये जो ऊपर की तरफ है ये उल्टी साइड है। एक बात और, इन दोनों पट्टियों को जोड़ते वक्त हम ये ध्यान रखेंगे कि एक एक पैर का दबाव लगाते हुए, दबाव रखते हुए ही हम सिलाई लगाएं। यानी कि ये देख रहे हो आप जिस तरीके से मैं थोड़ा-थोड़ा पकड़ के सिल रही हूँ, इसी तरीके से थोड़ा-थोड़ा पकड़ते हुए ही हमें सिलना है।
देखिए यहाँ तक इसे भी मैंने सिल लिया और यहाँ इस कॉर्नर पे भी हम एक छोटा सा कट लगा देंगे। ये जो कट हमने दोनों साइड लगाए, इनसे यहाँ पे फिनिशिंग अच्छी आएगी। अब देखिए इसे भी हम इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ सिलाई लगा लेंगे। कोई भी बात जो मैं आपको नहीं समझा पा रही हूँ तो उसे आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, और अगर आपका कोई सजेशन है तो वो भी मुझे ज़रूर दीजिएगा कमेंट के थ्रू। नीचे की तरफ से भी सिलाई सेट बैठे, इसके लिए हम नीचे के कपड़े को भी अच्छे से पकड़ते हुए और सेट करते हुए इस तरह से सिल लेंगे। और यहाँ पे ये जो नीचे की पट्टी है इसे मैं काट लेती हूँ पहले। ये देखिए ये जो एक्स्ट्रा आया है इसे पहले हम थोड़ा सा काट लेंगे। ये देखिए आधा इंच छोड़ते हुए मैंने इसे काटा है। और अब हम इसे यहाँ तक सिलेंगे जहाँ तक हमारा कट था कुर्ती का। ये देखिए यहाँ तक हमने सिल लिया। अब हम ऊपर से इसे नाप के पहले बराबर करेंगे। तो पहले इसे हम काट लेंगे और अब हम इसे इस तरीके से पकड़ के सेट करके देखेंगे कि ये बराबर बैठ रहा है या नहीं। और बराबर सेट करते हुए यहाँ पे आप चाहें तो तिकोन शेप भी दे सकते हैं, और मैंने तो यहाँ पे चौकोर चौकोरी शेप दी है सिंपल। ये एक्स्ट्रा कपड़ा आ रहा था तो इसे काट देंगे। और ये देखिए यहाँ पे अच्छे से शेप देते हुए, अच्छे से कपड़े को सेट करते हुए, और जो नीचे वाला कपड़ा है उसे इसके अंदर पूरा हम डाल देंगे। ये देखिए, और ये यहाँ ये देखिए कि ये जो हमारा बीच का निशान था, जो हमारा कुर्ती का सेंटर पॉइंट था, वो एकदम सेंटर में आया है। इस चीज़ का भी हम ध्यान रखेंगे कि ये निशान जो हमारा एकदम सेंटर में ही आए। और घुमा के ये देखिए नीचे का कपड़ा जो है इसे अंदर दबाते हुए अच्छे से यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ पे घुमाते हुए फिर एक सिलाई हम लगाएंगे और यहाँ पे हमारी एक बॉक्स की जैसी शेप आ जाएगी। और यहाँ पे मैं इसे ख़त्म करूँगी। ये देखिए उल्टी तरफ से इस तरीके से दिखेगा और ये हमारी सीधी साइड होगी।
अब हम इसका तीरा जोड़ेंगे। तो उसके लिए मैं अपना पिछला पल्ला भी ले लूँगी और इसका तीरा जोड़ूँगी। तो ये देखिए, अगले और पिछले पल्ले को हम आपस में जोड़ लेंगे। इसका तीरा हम सिल लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे या हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इस पर लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये देखिए, इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ लगाने के लिए हमें उरेब पट्टी चाहिए। तो यहाँ लगाने के लिए अब मैं उरेब पट्टी तैयार करूँगी। अगर उरेब पट्टी काटने में आपको कन्फ्यूज़न होती है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं उस पर एकदम डिटेल वीडियो आपको बना के दूँगी। अब देखिए, ये उरेब पट्टी को मैं गले में अटैच करूँगी। देखिए, हमने जो कुर्ती है उसकी सीधी तरफ से हम अपनी पट्टी को लगा रहे हैं। तो जो पट्टी की सीधी साइड है और जो कुर्ती की सीधी साइड है वो आमने सामने है। आप वीडियो में देख पा रहे होंगे I hope. और उरेब पट्टी को हमें यहाँ स्ट्रेच नहीं करना है और ना ही गले को स्ट्रेच करना है, नॉर्मल रखते हुए ही हमें इसे आपस में जोड़ना है। ये देखिए, इस तरीके से ही हो गया। अब एक बार हम इसे नाप के चेक करेंगे आ, किसे, इन पट्टियों को। ये देखिए, अच्छे से नापते हुए हम चेक करेंगे एक बार फिर से कि ये बराबर है या नहीं। अब देखिए, जैसे यहाँ पे मेरा थोड़ा सा ये जो कांच पट्टी है थोड़ी सी बड़ी आ रही थी, तो मैं इसे थोड़ा सा दबाव लेते हुए और सिल लूँगी। अगर आपकी पट्टियाँ बराबर आती हैं तो फिर आपको ये सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए, मैंने सिल लिया और एक बार और इसे नाप के चेक कर लूँगी। तो ये देखिए, अब मेरी पट्टियाँ एकदम बराबर आ रही हैं। ये देखिए, अब इधर हम छोटे-छोटे कट लगाएंगे। देखिए, जो हमने उरेब पट्टी जोड़ी गले पे, यहाँ हमें छोटे-छोटे कट लगाने हैं। ये कट लगाने से जो, जो उरेब पट्टी है इसे जब हम फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ, तुरपाई करेंगे तो वो आसानी से हो जाएगा और उसमें फिनिशिंग भी आएगी। अब देखिए, हम इस पट्टी पे सिलाई लगाएंगे और देखिए ये जो कपड़ा है इसे हमें पट्टी की तरफ ही रखना है इस तरीके से, और यहाँ किनारे पे सिलाई लगानी है। तो इस तरीके से हम पट्टी के एकदम किनारे किनारे पे पूरी गोलाई में सिलाई लगा लेंगे।
तो ये देखिए हमारी सिलाई लग चुकी। अब हम एक्स्ट्रा कपड़ा जो है वो काट देंगे यहाँ से और ये दूसरी साइड का भी एक्स्ट्रा कपड़ा काट लेंगे। अब देखिए इसे हम इस तरीके से पकड़ते हुए तुरपाई कर लेंगे। तो मिलते हैं इसकी तुरपाई और बटन और बाकी का काम करने के बाद। तो ये देखिए इस तरीके से हमारी कुर्ती जो है वो बन के तैयार होगी। और I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस पे लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा इसी तरह की और वीडियोस के लिए।